नमस्कारम एवरीवन, सभी का स्वागत है चैनल में। अपने आध्यात्मिक सफ़र के दौरान ये गलतियाँ आप ना करें, जो गलतियाँ मैंने करी वो गलतियाँ आप ना करें। एक बहुत बड़ी जो गलती है वो हम लोग जो करते हैं वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाला हूँ। एक ही गलती होती है वो जिसकी वजह से बाकी चीज़ें या बाकी गलतियाँ पनपती हैं। तो मेरा ये चैनल और मेरी videos केवल इसी चीज़ के लिए डेडिकेटेड है कि जो गलतियाँ, जो कमियाँ, जो मुश्किलें मुझे मेरी आध्यात्मिक यात्रा के दौरान देखने को मिली, मैं नहीं चाहता हूँ कि वो चीज़ें आपको फेस करनी पड़े, आप भी वो गलतियाँ दोहराएं, मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ। ये चैनल उन लोगों के लिए डेडिकेटेड है जो अपने आप को डेली बेसिस पर एनहेंस करना चाहते हैं, अपनी मौजूदा जो बंधन है उनको तोड़कर आगे बढ़ना चाहते हैं। साधना हर एक उस चीज़ को, हर एक उस बंधन से आपको बाहर लेकर आ सकती है जो आपको आपके जीवन को पूरी तरीके से जीने नहीं दे रहा, जो आपको छोटी-छोटी चीज़ों में बांध कर रख रही है चीज़ें, उन चीज़ों से मुक्ति दिलाने का काम साधना करती है। और फिर यह मुक्ति धीरे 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 हमें जीवन और मरण तक, मरण के बंधनों से दूर ले जाती है। तो दोस्तों, जो सबसे बड़ी गलती मेरे आध्यात्मिक यात्रा में मैंने करी थी वो है एक्सपेक्टेशन। एक्सपेक्टेशन रखना ही बहुत बड़ी गलती होती है। जैसे ही आपके माइंड में एक्सपेक्टेशन आएगा तो हमारा माइंड क्या करता है, उस एक्सपेक्टेशन को लेकर अनेकों ख्याल बुनने लगेगा। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब कोई बच्चा एक एग्ज़ाम की तैयारी करता है तो वो उस एग्ज़ाम के बारे में पहले पहले दिन से ही जब वो तैयारी करने के लिए बैठता है तो नई नई ऊर्जा होती है और उसके बाद उसका माइंड उसको अनेकों अनेकों ख्यालों की दुनिया में ले जाता है कि ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, और वह किन्हीं कारणों से वो सफ़र शायद तय भी ना कर पाए। तो हमारे माइंड में साधना को लेकर भी अनेकों एक्सपेक्टेशंस होते हैं। जैसा कि बहुत सारे लोगों और मेरी पर्सनल जो एक्सपेक्टेशंस रही थी, जब मैं Shambhavi Mahamudra सीखने के लिए गया था, इनर इंजीनियरिंग के वो सात दिन जो थे, और जब Shambhavi Mahamudra में इनिशिएशन होता है तो आपको बताया जाता है कि आप इस इनिशिएशन के दौरान चिल्ला भी सकते हैं, रो भी सकते हैं, हंस भी सकते हैं, आपके साथ कुछ भी हो सकता है। तो जिस समय पर मेरा इनिशिएशन हो रहा था, हम आँख बंद करके बैठे हुए थे, Shambhavi Mahamudra क्रिया कर रहे थे, तो कई लोग आपस आसपास के चिल्ला रहे थे या किसी को ब्लिसफुल अनुभव हो रहे थे, तो उन्हें देखकर मैं उन, उन, उन चीज़ों को सुन सुनकर मैं भी अपने माइंड में एक बहुत ज़बरदस्त डिज़ायर क्रिएट करने लगा कि मुझे भी हो जाए कुछ, मुझे भी हो जाए कुछ, मुझे भी हो जाए। और उसके बाद मैं ज़बरदस्ती ही ही हा हा ऐसे करने लग रहा हूँ। तो ये, ये मेरी एक्सपेक्टेशंस थी जिसकी वजह से मैं ट्रैप में फंस गया। इसके बाद आगे देखो, ये तो बहुत छोटी सी बात थी और ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ इसलिए शेयर कर रहा हूँ क्योंकि हमें कोई बताने वाला नहीं था कि तू फंस रहा है। मेरे को नहीं बताने वाला था कोई। मैं sadhguru की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि sadhguru जो है हमको दीक्षा दे सकते हैं और जब एक जगह से दूसरी जगह ले जाने की बात आएगी तो वो हमें गाइड करते रहते हैं। लेकिन ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, इन चीज़ों में आपको कोई आपके साथ ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो इन सब चीज़ों से गुजर चुका है और वो छोटी-छोटी गलतियां आप ना करो जो उसने करी थी। अब sadhguru हमें हर एक चीज़ आकर तो नहीं बताने वाले, तो कुछ चीज़ों से हमें खुद ही डील करना पड़ेगा क्योंकि जिस प्रकार से Shambhavi Mahamudra इतनी आसानी से हमको दी जा रही है, आज से पहले इतनी आसानी से वो चीज़ें मिलती नहीं थी। तो हम लोग फुल्ली प्रिपेयर्ड भी नहीं है, तभी भी हमें चीज़ें मिल रही हैं, तो आपको थोड़ा सा स्ट्रगल तो करना पड़ेगा। और वो स्ट्रगल मैंने किया, मुझे पता भी नहीं था कि एक्चुअली में मेरे साथ हो रहा है ऐसा। फिर Shambhavi Mahamudra जब मैं करने लगा, घर आके करने लगा, तो मेरे मन में एक्सपेक्टेशंस ये थी, मैंने Shambhavi Mahamudra में दीक्षा ही इसलिए ली थी क्योंकि मैंने एक वीडियो ऐसा देखा था sadhguru का जिसमें sadhguru विवेकानंद के बारे में बात कर रहे थे और बता रहे थे कि विवेकानंद जो है वो उनका परसेप्शन इतने हाई लेवल का था कि अगर वो किसी चीज़ को एक बार देख लेते थे तो उनके अंदर छप जाता था। फिर कहीं से उन्होंने Shambhavi Mahamudra की बात मैंने उनकी किसी और वीडियो में सुनी और फिर उन्होंने कहा कि Shambhavi Mahamudra से आपको ग्रेस प्राप्त हो सकती है और आप इससे आपका परसेप्शन बढ़ सकता है। तो मैंने उसी दिन सोच लिया था कि मैं Shambhavi Mahamudra सीखूंगा और मैं विवेकानंद जैसा बनूंगा। फिर मैंने, फिर मैंने Shambhavi Mahamudra करनी स्टार्ट करी और मुझे लगा कि ये एक Meditation है और मैं इसे करके, ये करके मैं Meditation को प्राप्त हो सकता हूँ। तो मैं Shambhavi Mahamudra करता और कोशिश करता कि मैं किसी तरीके से बस वो आंखों के आगे जो कुछ काला काला दिख रहा है मैं उसे किसी तरीके से ग्रैस्प कर लूँ। और इस, इस चक्कर में मैं और क्या करता था, इसको और पावरफुल बनाने के लिए मैं ईशा क्रिया करता था, फिर Shambhavi Mahamudra करता था, या फिर पहले Shambhavi Mahamudra किया फिर ईशा, ईशा क्रिया किया। मैं ये चीज़ें कॉम्बिनेशन बना बना के देखता था और जो ज़्यादा पावरफुल होता था कॉम्बिनेशन मैं वो करता और मैं हर दिन वो अंधेरा पकड़ने की कोशिश करता जिसको हमारे माइंड में रहता है ना कि क्या पता यही Meditation हो, यही वो शांति है जिसको प्राप्त करके हम लोग दुनिया की हर एक चीज़ को प्राप्त कर सकते हैं। ये मेरे एक्सपेक्टेशंस की वजह से मेरे साथ हुआ। फिर इसके बाद एक बार 2019 की ही बात है जब sadhguru दिल्ली आए हुए थे और हम लोग दिल्ली गए थे, तो उस समय पर भी मेरे अंदर कुछ एक्सपेक्टेशंस थी। हम लोग ये चाहते हैं, मैंने इनर इंजीनियरिंग की जब बुक पढ़ी थी तो उसमें sadhguru कहते हैं कि उनके अंदर से शंभो और शंभो आवाज़ आने लगी थी। तो हम लोग क्या करते हैं, ये छोटी छोटी चीज़ों को पकड़ लेते हैं और हम ये सोचते हैं कि काश हमारे साथ भी वैसा ही हो जाए, और हम ये सोचते हैं कि हमारे साथ हो जाए वैसा। और हम ना, मैं पहले बात बात में शंभो शंभो बोलता था, आज की डेट में कुछ भी नहीं बोलता हूँ, क्योंकि वो जो शंभो और शंभो मैं बोल रहा था ये केवल और केवल मेरे माइंड का एक पैटर्न था जिसको अब मैं तोड़ चुका हूँ। वो मैं नहीं तोड़ा, वो अपने आप ही टूट गया। तोड़ने वाले तो जिसने साधना दी है और जो साधना मैं कर रहा हूँ उसकी वजह से टूट रहा है, जो भी है। तो जब मैं वहाँ गया दिल्ली में, तो sadhguru आए और sadhguru ने हम लोगों की माइंड देखो किस प्रकार से काम करता है कि sadhguru आ गए हैं और अब हम किसी तरीके से कुछ हो जाए हमारे साथ। और sadhguru ने आके बस हमें बोला कि आंखें बंद करो और ऐसे इस तरीके से बैठ जाओ। और sadhguru कुछ ऐसे ऐसे करने लगे और इधर से लोग चिल्ला रहे, इधर से लोग चिल्ला रहे, तो उन्हें देख के मैं भी चिल्लाने लगा। ठीक है, वो जो मेरा चिल्लाना था वो केवल आसपास के लोगों को देख कर था और मैं चिल्लाए जा रहा फिर शिवा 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 शिवा। ये महज एक मेरे माइंड की कल्पना थी, या इसको मैं कुछ नाम भी नहीं दे सकता। अगर मैं इसको बोलना चाहूँ तो ये महज एक बेवकूफ़ी भरा एक्ट था जो मेरे द्वारा किया गया था, क्योंकि उसमें इमोशन बहुत ज़्यादा थे जो मेरे ही द्वारा क्रिएटेड थे। मेरे बगल में मेरा दोस्त बैठा था, उसे उसे कुछ नहीं हुआ और वो इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा क्लियर क्लियर था, बहुत पहले से एक क्लैरिटी थी उसे कि क्या हो गया। और बाद में उसने मेरे से भी बोला था कि तुझे हुआ क्या था। सो, और ऐसे ही एक इंसिडेंट जब हम संयमा कर इस बार संयमा करने गए थे तो कुछ लोग थे वो इसी प्रकार से चिल्ला रहे थे। मैंने उन लोगों के अंदर अपने आप को देखा कि मैं भी आज से चार या पाँच साल पहले इसी प्रकार से हरकतें कर रहा था, क्योंकि मैं प्रिपेयर्ड नहीं था। सेम टू सेम जो हरकतें मैंने करी थी मैं वो हरकतें उन लोगों को करता हुआ महसूस कर रहा था, क्योंकि आंखें तो बंद रहती हैं और हम प्रिपेयर्ड नहीं थे और हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आती है हम उसे गलत तरीके से अपने माइंड में भर लेते हैं और इसको हम बचपना भी कह सकते हैं। यही तो ट्रैप है माइंड का। और माइंड जो है अपना एक बहुत ज़बरदस्त इल्यूजन क्रिएट करके रखता है जिससे आसानी से बाहर निकलना पॉसिबल नहीं है। अब इसके बाद मैं अपने मन में अनेकों ख्याल लेके चलता रहा और मैं हमेशा जब भी बैठता, मेरा कमिटमेंट जो था वो बहुत ज़बरदस्त था। मैं शांभवी दो बार करता था और भी चीज़ें मैं ईशा क्रिया करता था। फिर धीरे धीरे मैं थोड़ा आगे बढ़ा इस रास्ते में और मेरे साथ एक विपश्यना मेडिटेटर थे, मैं उनसे बातचीत करता। मुझे Shambhavi Mahamudra सीखते हुए भी स्पिरिचुअलिटी के बारे में कुछ नहीं मालूम था कि मुक्ति क्या होती है, कर्म क्या होता है, कुछ नहीं मालूम था। सीरियसली मैं बोल रहा हूँ आपको। और मैं अपने आप को बड़ा सौभाग्यशाली भी मानता हूँ कि मैंने कभी इन चीज़ों, इस इंफॉर्मेशन से अपना दिमाग नहीं भरा।
बहुत ही अच्छा हो मेरे साथ। फिर जब मैं उन, मेरे जो सीनियर थे उनके साथ मैं बातचीत करने लगा, धीरे धीरे मुझे स्पिरिचुअलिटी के बारे में थोड़ा थोड़ा पता चलने लगा। मुझे ऐसा लगता था कि लोग तपस्या करके बहुत पावरफुल बन जाएंगे और बस ऐसा ही होता है, इसके अलावा कुछ नहीं होता। तो फिर मैंने धीरे धीरे पता करा स्पिरिचुअलिटी के बारे में, भगवान बुद्ध के बारे में उन्होंने बताया और अनेकों अनेकों चीज़ें मेरे सामने खुलती गई और उन्होंने मेरे कुछ कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर करे। मैं उन्हें बताता कि जब मैं Shambhavi Mahamudra करता हूँ तो मैं किसी चीज़ को पकड़ने की कोशिश करता हूँ, मुझे लगता है कि मैं कहीं खो जाऊँगा इस तरीके से। और मैं ध्यान में बैठने की भी कोशिश करता, कभी-कभी छत में जाता, आंख बंद करके बैठता और मैं ये सोचता कि मैं किसी चीज़ को प्राप्त कर लूँगा। और जब मैं ये बातें उनके साथ करता तो वो मुझे ये बोलते कि तू किसी चीज़ को पकड़ना क्यों चाहता है, Meditation में किसी चीज़ को पकड़ा नहीं जाता है, वो अपने आप हो, जो होना होगा वो हो जाएगा। लेकिन मैं हमेशा किसी न किसी चीज़ को पकड़ना चाहता था। फिर मैंने इसके लिए ये चीज़ Meditation को पकड़ने के लिए मैंने ब्रह्मानंद स्वरूपा चैंट को बहुत इंटेंसली करना स्टार्ट किया और अनेकों जगह मैंने मात खाई। मैंने बहुत सारी चीज़ें करके देखी, बहुत बहुत सारी चीज़ें करके देखी। ध्यानलिंगम यंत्रा मेरे पास आया, मैं ध्यानलिंगम यंत्रा के आगे बैठता था, मैं सोचता था कि मैं Meditation में चला जाऊंगा या Meditation को पकड़ने की कोशिश करता। जब तक आपका माइंड एक्टिव है ना, तब तक आपको कुछ वो प्राप्त हो ही नहीं सकता। जब तक आपका माइंड एक्टिव है खतरनाक तरीके से, तब तक हो ही नहीं सकता वो, सीरियसली। तो उस समय पे मैं देख सकता था कि ये चीज़ें मेरा माइंड खुद ही क्रिएट कर रहा है, खुद ही क्रिएट कर रहा है। हालांकि बॉडी के लेवल पर कुछ चीज़ें हो रही थी, सांसें गहरी हो रही थी और भी कुछ कुछ चीज़ें हो रही थी, बट जब माइंड के अंदर जो एक्सपेक्टेशन आप लेके जगह गए हो, ये जब तक रहेंगी तब तक आप फंसे हुए ही रहोगे। फिर इसके बाद क्या हुआ, मेरी बॉडी में अलग-अलग पॉइंट्स पे मुझे सेंसेशन होती थी और इस जगह पर भी मुझे बहुत ज़्यादा सेंसेशन होती थी। जब से मैंने Shambhavi Mahamudra में दीक्षा ली थी, तब से मेरे कुछ कुछ पॉइंट्स पे, जिनको हम चक्रा बोलते हैं, उन जगहों पर मुझको सेंसेशन फील होती थी, जिन जगहों पे लोग कहते हैं कि चक्र होते हैं, तो मुझे उन कुछ मेजर पॉइंट्स पे सेंसेशन होती थी और इस पॉइंट पे आईब्रोज के बीच में मुझे बहुत सेंसेशंस होती थी। तो मैं इन सेंसेशंस को समझता था कि अब मेरा तीसरा नेत्र खुल जाएगा और मेरा परसेप्शन बिल्कुल खुल जाएगा और मैं इसी दिन का मैं वेट कर रहा हूँ कि कब खुले कब खुले। मैं बैठ रहा हूँ, Yogasana सीख चुका हूँ। Yogasana सीखने के बाद मेरी सीटिंग कैपेसिटी एक घंटे से लगातार सीधा तीन घंटे पहुँच गई है। मैं तीन तीन घंटे तक देवी गुड़ी के आगे बैठा हूँ और मैं सोच रहा हूँ कि कुछ हो जाए, कुछ हो जाए, कुछ हो जाए, बट मेरा माइंड लगातार एक्टिव है। फिर धीरे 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 मुझे जो, जो विपश्यना मेडिटेटर थे उनके साथ बातचीत करने के बाद एक चीज़ तो मुझे पता चल गई थी कि कुछ चीज़ को प्राप्त नहीं किया जा सकता, मैं नहीं कर सकता कुछ, मुझे केवल बैठना है। और sadhguru के इंस्ट्रक्शंस और Hatha Yoga टीचर से बातचीत करने के बाद मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चली। उन्होंने कहा you just sit there, don't do anything, you just sit there, sit there, sit there. वो बातें उनकी मुझे आज समझ आती है कि वो क्या कहते थे, you just sit there, क्योंकि वो लोग समयामा करके आ चुके थे और मैं जस्ट अभी इनर इंजीनियरिंग मैंने करी थी और Yogasana और Ang mardana मैंने सीखा था। फिर इसके बाद मैं गया shoonya सीखने के लिए और shoonya में भी मेरे मन में कुछ एक्सपेक्टेशंस है, मुझे लग रहा है कि अब मेरे, मैंने बहुत Hatha Yoga कर लिया है, बहुत देर देर तक मैं बैठने लगा हूँ ध्यान में, और एक जगह मैं बैठना, तीन तीन घंटे बैठना एक बहुत बड़ा, मतलब मेरे लिए काफ़ी बड़ी बात थी। और मुझे लगता था कि अब मेरी बॉडी रेडी हो रही है उस एनर्जी को ग्रैस्प करने के लिए। तो और इससे पहले भी मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा, shoonya से पहले मैं नाग प्रतिष्ठा में गया था और नाग प्रतिष्ठा में मैंने, sadhguru कहते हैं कि नाग जो है वो परसेप्शन के लिए जाना जाता है, तो उस दिन भी मुझे लगा कि आज मेरा तीसरा नेत्र खुल जाएगा और मेरे साथ कुछ हो जाएगा, मैं बस मेरा परसेप्शन ऐसा खुल जाएगा कि मैं दुनिया में जो भी चीज़ों को ग्रास्प किया जा सकता है सबको ग्रास्प कर लूँगा। ये एक्सपेक्टेशन में लेके चल रहा था और अनेकों लोगों की यही एक्सपेक्टेशंस होगी। इस बात से बहुत सारे लोग डिनाई भी नहीं कर सकते, एग्री ही करेंगे कि वो भी इसी प्रकार की एक्सपेक्टेशंस लेके चल रहे हैं कि मैं अब नागा कॉन्सिक्रेशन में जाऊंगा तो मेरे तीसरा नेत्र खुल जाएगा, एक मेरी कुंडलिनी जागृत हो जाएगी। इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन लेके चलते हैं लोग। मेरे साथ कुछ ही नहीं हुआ वहाँ पे भी। फिर मैं, फिर वहाँ से मैं गया Isha Yoga सेंटर कोयम्बटूर। जब मैं कोयम्बटूर पहुँचा तो ध्यानलिंगम मंदिर रात को नौ बजे से दस बजे तक जो आश्रम के रेसिडेंट्स होते हैं उनके लिए खुला रहता है। तो मैं उस दिन पहुंचा, फटाफट से नहा धो के सवा नौ बजे मैं ध्यानलिंगम के मंदिर के अंदर बैठा और मुझे लगा कि आज मैं यहाँ बैठूंगा और मैं ध्यान की गहरी से गहरी अवस्था में चले जाऊंगा, तीन चार पाँच छः घंटे बैठा ही रहूँगा। मैं जैसे ही वहाँ बैठा, मेरे माइंड में अनेकों तरीके के ख्याल चल रहे चल रहे चल रहे चल रहे। मुझे लगा कि अब जाऊँगा ध्यान में, तब जाऊँगा ध्यान में, कुछ नहीं हुआ। थोड़ी देर वो कान के बगल में आके ऐसे ऐसे करने लगे, फिर मैं वहाँ से उठ के चला गया। फिर इसी तरीके से ध्यानलिंगम के मंदिर में रोज़ जाता रहा, चार पाँच दिन तक कुछ नहीं हुआ। ढाई घंटे भी बैठा हुआ ध्यानलिंग के मंदिर में, लेकिन कुछ नहीं हुआ। Hatha Yoga की वजह से जो मेरे अंदर हठीपन आ गया था, उसकी वजह से मैं ढाई ढाई घंटे बैठा ध्यानलिंग के मंदिर में, लेकिन हुआ कुछ नहीं। एक्सपेक्टेशन के साथ जा रहा हूँ और बॉडी या माइंड पे उतना काम नहीं हुआ है, तो चीज़ें होंगी भी नहीं, ताकि तुम कुछ भी कर लो कुछ नहीं होने वाला है। फिर देवी मंदिर में भी जा रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि कुछ हो जाए कुछ हो जाए, पर कुछ नहीं हो रहा है। लेकिन यहाँ से मैं सीखता हुआ आ रहा हूँ, मेरी बॉडी में मुझे चीज़ें फील होती आ रही है कि हाँ इन जगहों पर आके कुछ हो सकता है। फिर इसके बाद मैं अगली बार आया shoonya ध्यान सीखने के लिए, shoonya प्रोग्राम करने के लिए। तो shoonya में मुझे लगा था shoonya करूँगा तो अब मैं हो सकता है कि गहरी गहरी ध्यान की जाने लगूँ, लेकिन तभी भी कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। फिर इसके बाद आया भावस्पंदना। भावस्पंदना के लिए कहते हैं कि भावस्पंदना एक एक्सपीरियंशियल प्रोग्राम हो सकता है और भावस्पंदना के बारे में ये बोला जाता है कि यहाँ पर ये करने के बाद बहुत सारे लोगों का परसेप्शन खुल जाता है। तो फिर तुम्हारे भाई की वही, वही मनोदशा कि मेरा तीसरा नेत्र खुल जाए, और मैं बड़ी एक्सपेक्टेशन के साथ जा रहा हूँ वहाँ पे, ठीक है। और sadhguru कह भी रहे हैं कि आप जो भी चाहते हैं वो बताओ, वो अपने माइंड में रखो, ये प्रोग्राम आपका पूरा का पूरा ज़िंदगी बदल सकता है। जो भी जो आप चाहते हैं वो इस प्रोग्राम के दौरान क्या पता परसेप्शन के लेवल पर हो जाए। ये प्रोग्राम परसेप्शन को एनहेंस करने के लिए कुछ इस तरीके की चीज़ें वहाँ पर बताई गई। और फिर मैं वहाँ बैठा, सोच रहा हूँ कि मेरा तीसरा नेत्र आज खुलेगा, कल खुलेगा, क्योंकि मुझे इस जगह पे सेंसेशन बहुत इंटेंस हो रही है। कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। फिर इसके बाद जो प्रोग्राम बचा था, फाइनल प्रोग्राम, वो था समयवा। और समयवा भी मैं, मेरे कुछ एक्सपेक्टेशंस थे और वो एक्सपेक्टेशन, हालांकि अब मेरे जो एक्सपेक्टेशंस थे वो थोड़े नम हो गए थे और उन एक्सपेक्टेशंस को मैं ज़्यादा भाव नहीं दे रहा था। मुझे थोड़ा-थोड़ा पता लग रहा था कि माइंड हमारे साथ गेम खेलता है, क्योंकि जब आप बीएसपी करके आ जाते हो, शून्य करके आ जाते हो, तो वैसे मुझे बहुत सारी चीज़ें सत्य से मैं परिचित हो ही रहा था और अनेकों चीज़ें मेरी लाइफ में ऐसी भी घटित हुई हैं जिनकी वजह से मुझे पता चल गया कि मेरी ग्रोथ धीरे धीरे मुझे मेरी ग्रोथ ग्रेजुअली होगी, अचानक से कुछ नहीं होने वाला। आपको अपने आप को सर्टेन लेवल तक प्रिपेयर करना होगा और जिस दिन हम प्रिपेयर्ड हो जाएंगे उस दिन sadhguru हमें नेक्स्ट लेवल तक अपने आप ले जाएंगे। तुम्हें कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है, केवल साधना करते रहो, साधना करते रहो। और मैं करता गया, मेरी एक्सपेक्टेशन सही थी। और जब मैं समय प्रोग्राम करने गया था तो वहाँ से भी मेरी कुछ, मैंने वैसे संयम के बारे में कुछ ज़्यादा किसी व्यक्ति से नहीं सुना था, क्योंकि अगर मैं किसी से संयम के बारे में सुनता और बहुत सारे लोग अपने ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस बता देते हैं जिसकी वजह से सामने वाला जो व्यक्ति है वो ख्यालों में जीने लगता है। इसीलिए मैं कभी भी अपने videos में कोई ऐसा एक्सपीरियंस के बारे में बात नहीं करूंगा जिसकी वजह से आपके मन में ख्याली पुलाव पकने लगे। मैं केवल उन्हीं बातों के बारे में बात करूंगा जो आपके लिए नेसेसरी होंगी। चाहे मेरा शून्य प्रोग्राम का एक्सपीरियंस हो, मैंने उसमें भी यही बताया कि आपको अपने आप को प्रिपेयर करके जाना है। और बीएसपी के प्रोग्राम में मैंने एक भी बात अपने एक्सपीरियंस के बारे में कुछ भी नहीं बताई है, क्योंकि मेरे एक्सपीरियंस से आपका एक्सपीरियंस ख़राब हो सकता है, इसलिए मैं कुछ नहीं बोलूँगा। बस इतना बोलूँगा कि ये प्रोग्राम आपका ज़िंदगी बदल सकती है और वो प्रोग्राम आप करने के लिए जाए। तो समय में फिर कुछ कुछ चीज़ें मेरे माइंड में थी, मैं अपने माइंड को खेलता हुआ देख रहा था, समय में बहुत क्लियरली खेलता हुआ देख रहा था। समय में आते आते मेरी जो एक्सपेक्टेशंस थी वो बहुत कम हो चुकी थी और कहीं ना कहीं मैं सच, सच्चाई से परिचित हो गया था और मुझे इतना पता चल गया था जो साधना मुझे चाहिए थी इन पाँच या छः सालों में, वो साधना मुझे आखिरकार संयमा के रूप में मिल गई। लेकिन ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ अब कि अगर मैं संयमा में बैठूंगा तो अचानक से पूरी दुनिया मेरे लिए खुल जाएगी, ऐसा कुछ नहीं कर लेके चल रहा हूँ। सिंपली जो sadhguru ने बोला है वो प्रोसेस फॉलो करना है। आप उस प्रोसेस को फॉलो करोगे तो sadhguru ने बोला है कि I will take care. फिर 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 मुझे कुछ ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। मेरी साधना, देवी, sadhguru, इन्होंने इतना कॉन्फिडेंस दिया है, इन्होंने इतना सपोर्ट दिया है, अब मैं फालतू चीज़ों के बारे में नहीं सोचता। मैं बस इस चीज़ के बारे में सोचता हूँ कि मैं अपने आप को किस प्रकार से बंधनों से मुक्त करूँ, अपने आप को किस तरीके से मैं फंसाने से बच सकूँ। ये ना सोचूं कि आज मेरा तीसरा नेत्र खुल जाएगा, आज मेरा ये वाला चक्र एक्टिवेट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं, कुछ नहीं सोचना। अगर तुम, हम केवल वही सोच सकते हैं जो हमारे माइंड में है, जिसके बारे में हमने कहीं पे सुना हो, केवल उसी के बारे में आप सोच सकते हो। कहीं अगर आपने कभी ना सुना होता कि आपका ये वाला चक्र एक्टिवेट हो सकता है, तो आप शायद चक्र एक्टिवेशन के बारे में कुछ सोचते भी ना। जो होना होता वो अपने आप हो जाता, आपको उसके बारे में कुछ पता भी नहीं है।
आपकी बॉडी अगर रेडी होगी तो वो चीज़ें अपने आप होने लगेंगी। अगर आप पौधे को धूप धूप, मिट्टी, पानी, ये सब चीज़ अच्छी तरीके से देंगे तो उसमें से फूल ज़रूर निकलेगा। तो हमें भी अपने इस शरीर को तैयार करना है, इस शरीर को खाद देनी है, जो भी चीज़ें हैं वो इस शरीर को प्रोवाइड करना है और जो होना होगा वो अपने आप होगा। हमें उसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है। एक्सपेक्टेशन लेके मत चलना कि मैं देवी की स्तुति करूंगा तो देवी मेरे लिए ऐसा कर देगी, देवी प्रकट हो जाएगी, देवी ऐसा कर देगी, देवी वैसा कर देगी, sadhguru आ जाएंगे, sadhguru मेरे सिर पे हाथ रख देंगे। अगर हम ऐसा सोचेंगे तो आप केवल अपने माइंड के अंदर फंसे फंसे रह जाओगे। आप ये सोचोगे कि मैं ब्रह्मानंद स्वरूप चैट करने के लिए बैठा और sadhguru आ जाए, मेरे सिर पे ऐसे हाथ रख दे, मेरे अंगूठे, मेरे यहाँ पे अंगूठा रख के ऐसे खोल दे, मेरा तीसरा नेत्र खोल दे, मेरी ज़िंदगी से सारी की सारी परेशानियाँ चली जाए, मैं अमीर हो जाऊँ, मैं ऐसा हो जाऊँ, मैं वैसा हो जाऊँ। ये अगर आप अपने आप अपने अंदर लेके चलोगे तो फिर जो ग्रेस है वो शायद ही आपको लिए, आपके लिए अवेलेबल होगी, क्योंकि आप ऑलरेडी अपने माइंड में इतने ज़्यादा फंसे हुए हो, इतने ज़्यादा फंसे हुए आप भगवान से केवल ये बोल रहे हो कि जो मैं चाहता हूँ तो वो कर। आपको केवल अपने आप को खाली करना है और अपने आप को खाली करने के लिए केवल आपको अपनी प्रैक्टिसेस करनी है और ये देखना है कि मैं अपने आप को किन बंधनों में बांध रहा हूँ। मैं अपने आप को एक्सपेक्टेशंस के बंधनों में तो नहीं बांध रहा हूँ। अगर आप अपने आप को एक्सपेक्टेशंस के बंधनों में बांधने लगे तो फिर जो है आपकी हार निश्चित है। जो चीज़ एक साल में होनी होगी वो दस साल लग जाएंगे। इसीलिए मैं हमेशा अपनी videos में केवल एक ही बात आके बोलता हूँ, सच्चाई के टच में रहो, सच्चाई का सामना करो। यार यूट्यूब मैं भी ना वैसे वीडियो बना सकता हूँ कि आप मैनिफेस्ट कर सकते हो, आप ऐसा कर सकते हो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन ऐसे काम करता है, Karma इस तरीके से बर्न होंगे, पता नहीं क्या क्या बातें चल रही है यूट्यूब में यार। मैं भी दो चार पांच किताबें पढ़कर उन उनके ऊपर वीडियो बना सकता हूँ, बट ये मेरा मन गवारा नहीं करता इस बात के इस बात के लिए। जो मेरे एक्सपीरियंस में नहीं है मैं वो आके यहाँ पे वीडियो कैसे बना दूँ। और क्या मेरे एक्सपीरियंस में बजरंग बली भी है, माँ दुर्गा भी है, जितने देवी देवताओं के नाम ले दो वो सारे मेरे एक्सपीरियंस में है। मैं इतना बड़ा महायोगी हूँ, तो अगर मैं इतना बड़ा महायोगी हूँ तो क्या मेरी क्षमता केवल यूट्यूब तक सीमित रहेगी? अगर मैं इतना बड़ा महायोगी हूँ, नहीं, इतना बड़ा अगर मैं महायोगी हूँ तो फिर मैं पब्लिक में जाकर पब्लिक का के लिए काम कर रहा हूँ, पब्लिक के लिए रिवॉल्यूशन लेके आ रहा हूँ। तो ये कहानियाँ, videos अच्छे बनाना ये अलग बात है, लेकिन आपको एक पर्टिकुलर तरीके से गाइड करने के लिए एक ऐसा व्यक्ति चाहिए जिसने अपना पूरा टाइम किसी एक पर्टिकुलर sadhana के लिए इन्वेस्ट किया हो और वो step by step step by step आपको बता रहा हो कि किस किस तरीके से चीज़ें उसके साथ घटित हुई थी, उसने क्या क्या गलतियां करी थी। क्योंकि हो सकता है कि आपके एक्सपीरियंसेस कुछ और हो, लेकिन गलतियां मैक्सिमम लोग एक ही एक ही एक ही तरीके की गलतियां करते हैं, क्योंकि हम लोग कुछ एक लिमिटेड सोच से बने हुए आते हैं और हर एक व्यक्ति की, हर एक इंसान की केवल यही चाहते हैं कि सबसे पहले वो अमीर बन जाए, पैसों की उसकी ज़िंदगी से दिक्कत ख़त्म हो जाए, जो उसकी चाहते हैं, जो वो पाना चाहता है वो सब उसके पास आ जाए। हम भी इसी में फंसे हुए थे और धीरे धीरे मैं जब साधना में आगे बढ़ा तो ये चीज़ें धीरे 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 मेरे लिए ख़त्म होने लगी और मैं इनसे काफ़ी दूर आ गया। हालांकि इच्छाएं अभी भी हैं कि हमें पैसा चाहिए, हम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाए, परंतु इसके लिए हमें एक स्किल डेवलप करनी पड़ेगी और वो स्किल आपको चूज़ करनी है कि आपको किस डायरेक्शन में जाना है। अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन लेके ना चलें, क्योंकि आप इसके भंवर में फंसे के फंसे रह जाएंगे। मैं आप लोगों को फिर से बोल रहा हूँ, किसी और को कोई एक्सपीरियंस हुआ था, किसी और की लाइफ Shambhavi Mahamudra सीखने से ही बदल गई, मेरी क्यों नहीं बदल रही है। ये सब चीज़ें ये सब चीज़ें इन सब चीज़ों में ना फंसे। आपके हिस्ट्री कुछ और है, किसी और की हिस्ट्री कुछ और होगी, आपको नहीं पता। तो दोस्तों, अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस बना के ना रखें। जो आपके मन में चल रहा है वो सच नहीं है। आपके मन में चल रहा है कि भगवान आके प्रकट हो जाए, तो ये केवल मन के अंदर है। आपके मन में शिव जी की तस्वीरें बन रही है, ये भी झूठ है, क्योंकि ये आपका मन ही है। और जिस समय आपसे बड़ी एंटिटी आएगी तो आपके मन की क्षमता नहीं होगी कि वो चल पाए, नहीं चल सकता। और धीरे धीरे और भी चीज़ें जब मेरे एक्सपीरियंस पे उतरेंगी तो मैं उसके बेसिस पर आपके सामने बहुत सारी चीज़ें खोलूँगा और माइंड के बारे में धीरे धीरे मैं आपके सामने और बातें करता रहूँगा। दोस्तों, I hope कि जो मैं आप लोगों तक पहुंचाना चाहता था बात, वो आप लोग तक पहुंची हो। किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, और जो भी आप कमेंट में लिखते हैं वो सारे कमेंट्स मैं पढ़ता हूँ। और बहुत सारे लोग जो कमेंट्स में videos बनाने के लिए बोल रहे हैं, उन videos पे भी मैं काम कर रहा हूँ। एकदम से वो सारी की सारी videos प्रोड्यूस नहीं की जा सकती। मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी उन videos को भी बनाकर आपके सामने लाऊं। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कारम, धन्यवाद।